नमस्कार! इंस्पारिंग बरकत चैनल में आपका स्वागत है. दोस्तों आज हम आपको सुनाएंगे एक बहुत ही अच्छी कहानी. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें. हमारे घर में शादी का माहौल था. मेरा नाम मान्वी था. हम दो बहने और एक भाई था. मेरी दिदी की शादी के रात मेरी दिदी घर से भाग गई थी. मेरे पापा ने उसका दहे जूपर वाले कमरे में फेक दिया और उसे ताला लगा कर हमसे बोले थे. अगर किसी ने भी उस कमरे को खोला तो मेरा मरा हुआ मूह देखोगे सभी घरवाले ये सुनकर डर गए थे और कई सालों तक कोई भी उस कमरे के पास तक नहीं फटका था एक रात पापा को दूद का गिलास उस कमरे में ले जाते हुए मैंने देखा तो मेरे कमरे में अंदर ज्ञांक कर देखा क्योंकि मैं पापा के पीछे चली गई थी अंदर ज्ञांका तो मेरे पैरों तले जमीन निकल गई क्योंकि हम इलाबाद में रहते थे मेरी जिन्दगी बड़ी अजीब तरीके से गुजर रही थी या यू कहें मुझे किसी की की हुई गलती का कर्ज चुकाना पड़ रहा था हम दो बहने और एक भाई थे मेरी बड़ी बहन बहुत खूबसूरत और सुलजी हुई थी पापा की आँखों का तारा थी मुझे भी अपनी बहन प्रिया से बड़ी मुहब्बत थी इसलिए उसके जैसा ही मैं बनना चाहती थी जो काम मेरी दीदी करती थी वही मैं करती थी अगर वो आटा गूंत देती तो मैं भी जिद करती थी कि मुझे भी आटा गुनना है वो खाना बनाती और पापा उसके खाने की बहुत तारीफ करते थे तो मैं भी हर हाल में खाना पकाती ताकि पापा मेरे बने हुए खाने की भी तारीफ करे और यही मेरी सबसे बड़ी गलती थी पापा अकसर प्रिया दीदी से कहा करते थे कि तुमने बहुत बहुत फूख फूख कर कदम रखना है क्योंकि तुम्हारे छोटे भाई बहन तुम्हारी नकल करते हैं तो प्रिया दीदी तो कोई गलती कर ही नहीं सकती थी वो तो बहुत समझदार थी, लेकिन वक्त से वक्त ने साबित कर दिया था ये सब हमारा वहम था दीदी भी तो इनसान थी और इनसान की फितरत गलत और सही दोनों में शामिल होती है जैसा कि मैंने पहले कहा कि मेरी बहन बहुत ज्यादा खूबसूरत थी जैसे ही उसने अपनी ग्रेजुएशन पूरी कर ली तो उसके हर तरफ से रिष्टे आने लगे थे ऐसा लगता था कि रिष्टेदारों में होड लगी हुई है कि इसको हम अपने घर की बहु बनाएंगे और आए दिन बेफिजूल में वो हमारे घर के चक्कर काटने लगे थे पापा ने भी सोच लिया था अगर एक घर में मैंने अपनी बेटी दे दी तो दूसरे घर वाले बेवज़ा मुझसे नाराज हो जाएंगे इसलिए पापा ने फैसला किया कि जहां कोई रिष्टेदारी ना हो दूर दूर तक वहाँ पर मेरी दीदी की शादी करेंगे तब शायद मेरे पापा को इस बात का अंदाजा भी नहीं था कि वो कितनी बड़ी गल्ती करने जा रहे हैं उन्होंने उन्हें तो चाहिए था कि दीदी की जिंदगी का इतना बड़ा फैसला करने से पहले उन्हें अपने आसपास बिठा कर उनसे उनके दिल की बात पूछना चाहिए था उनसे दिल की बात मालूम करके कि कोशिश करनी चाहिए थी उनके सिर पर हाथ रखकर एक बार तो पूछ लेते बेटी तुमने भी तो कुछ अपने भविश्य के बारे में सोचा होगा मुझे बताओ अगर दिल में कुछ है मुझसे शरम आती है तो अपनी मम्मी को अपना राज बता दो मगर पापा ने इस मामले में घर में किसी से भी या किसी भी सदस्य की मर्जी जानने की कोशिश नहीं की थी उन्होंने बाहर से ही किसी से बातचीत करके दीदी का रिष्टा तै कर लिया था और बात मर्दों के बीच में शादी का रिष्टा जो पक्का हो गया था एक दिन पापा ने मम्मी से आकर कहा कि मैंने प्रिया का रिष्टा पक्का कर दिया है और वे बहुत अच्छे लोग हैं खाते पीते घर के हैं, अमीर घर है हमारी बच्ची को बहुत खुश रखेंगे मम्मी बिलकुल चुप रह गई थी सिर्फ मम्मी पर ही नहीं हम पर भी बहुत तेज बिजली सी गिर पड़ी की हम तीनों भाई बहन एक कमरे में बैठे हुए थे और एक दूसरे की तरफ सवालों सवालिया भरी नजरों से देख रहे थे की यह ऐसा कैसे हो गया, क्यूं हुआ और कैसे हुआ खेर मम्मी कहने लगी देखिए जी यह कैसे हो सकता है लेकिन दीदी तो बिलकुल सोच में पड़ गई थी अगले दिन मम्मी हम बहनों के कमरे में आई और हमसे कहने लगी रिया अच्छे से तयार हो जाना आज तुम्हें लड़के वाले देखने आ रहे हैं दीदी शिक्वा करने से अपने आप को रोक नहीं पाई और बोली मम्मी मुझे पापा से इस तरह के फैसले की हरगिज उम्मीद नहीं थी तब मम्मी चौंक गई उन्होंने प्रिया का हाथ पकड़ लिया और कहने लगी मेरी बच्ची बताओ अगर तुम्हें कोई और पसंद है या किसी ने तुमसे शादी का वादा कर रखा है तो मैं तुम्हें इस बात का यकीन दिलाती हूँ अगर तुम्हारी पसंद अच्छी हुई तो मैं तुम्हारी शादी उसी जगा करवा दूँगी जहां तुम कहोगे दीदी ने नामे सिर हिला दिया और बोली नहीं मम्मी ऐसी कोई बात नहीं कर रही हूँ मैं मगर फिर भी मेरे दिल को अजीबों गरीब विचारों ने घेर लिया है ऐसा लगता है ये शादी मेरे लिए खुशियां लेकर नहीं आएगी बलकि मेरे मुकदर की बरबादी बन जाएगी मम्मी तो दीदी की बात सुनकर तड़प उठी थी मम्मी बोली प्रिया ऐसी बाते करने से पहले यह नहीं सोचा की मेरे मा के दिल पर क्या गुजरेगी तभी वे लोग दीदी को देखने के लिए आ गए थे उनमें एक बूड़ी ओरत थी और एक जवान लड़की थी उन्होंने बताया की लड़की की मां तो बीमार है और होस्पिटल में है और कोमा में है इसलिए लड़की की दादी और बहन आई है मम्मी ने मुझे कहा मानवी जाओ और दीदी को अपने साथ ले आओ लड़की की दादी ने दीदी को बहुत प्यार किया था वो लड़की भी बहुत अच्छी लग रही थी, जो उन्हें देखने आई थी उसने तो अभी से दीदी को भाभी कहना शुरू कर दिया था फिर जाते हुए लड़के की दादी ने दीदी के हाथ पर पैसे रख गई थी सच कहूं तो प्रिया मेरे दिल को बड़ी तसली सी मिल गई है तुम बताओ प्रिया, तुम्हारी क्या राय है? दीदी तो जैसे मारे शरम के लाल हुए जा रही थी उनके गाल तो बिलकुल लाल-लाल हो गए थे दीदी बोली की मम्मी मुझे इस रिष्टे से कोई एतराज नहीं है फिर तो जैसे हमारे घर में खुशियों का माहौल हो गया था कोई नहीं जानता था की खुशियां बहुत जल्दी गम में बदलने वाली थी सब कुछ बहुत अच्छे तरीके से हो रहा था कुछ भी गडबड तो नहीं थी दीदी भी खुशी-खुशी हर चीज में हिस्सा ले रही थी वो अपनी हर चीज से जुड़े जो उन्हें चाहिये थी जैसी चीजें थी उन्हें बैग में रख रही थी अपने जूते भी तो उन्होंने खुद ही पसंद किये थे सिर्फ इतना ही नहीं बलकि बारात के लिए अपनी मर्जी का पारलर भी खुद ही तै किया था सब कुछ अच्छा भला था किसी के दिमाग में ये भी गुमान नहीं था कि दीदी अपने दिल में क्या ठान कर बैठी है घरवाले सब बहुत खुश थे मैंने तो एक हफ़ता पहले ही धोलकी का इंतजाम कर लिया था ममी ने तो मुझे मना किया था कि मानवी लड़कियों की शादी पर इतने दिन पहले धोलकी नहीं बजाई जाती है मगर मैं कहां मानने वाली थी धोलकी की हम लोगों ने बहुत बजाई थी और बहुत जो दीदी के लिए गाने गाये थे और बहुत इंजॉय कर रहे थे बलकि अपनी फर्माईश पर अपनी मर्जी के गाने भी हम गवाया करते थे मुझे तो ऐसा लग रहा था अगर शर्मों हया नहीं आ जाती तो खुद दीदी भी हमारे साथ बैच कर गाने लगती खैर वक्त गुजर गया और दीदी की बारात का दिन आ गया दीदी बहुत महेंगे पारलर से तयार होकर आई थी उन्होंने अपनी अपनी पसंद का लहंगा पहना हुआ था थोड़ी देर बाद बारात भी आ गई थी मैंने दूलहा को देखा तो मेरा तो मुझ खुला का खुला रह गया दूलहा तो बहुत ही खुबसूरत और हैंसम भी था सोचा जाकर दीदी को बताती हूँ कि आपकी किस्मत में तो शेहजाधा लिखा है मैं भाग कर अपने कमरे में गई तो वहां दीदी नहीं थी मैं हैरान थी अभी तो मैं दीदी को यहीं छोड़ कर गई थी अब वो कहां चली गई मैंने उनकी तलाश में मम्मी के कमरे में भी गई वो भी खाली पड़ा था मेरी फिक्राब बहुत ज्यादा बढ़ गई थी मैं जल्दी से बाहर आई और अपनी मम्मी को ढूंडने लगी मेरी मम्मी महमानों की खातिरदारी में लगी हुई थी मैं मम्मी का हाथ पकड़ कर एक कोने में ले गई और बोली मम्मी प्रिया दीदी अपने कमरे में नहीं है तो मेरी मम्मी ने कहा अरे वो यहीं कहीं होगी और मेरा हाथ जटक दिया और बोली यहीं कहीं होगी पीछे हटो मुझे अभी सब महमानों की से मिलने दो और वे इस अंदाज में बात कर रही थी जैसे उन्हीं किसी चीज की गलत होने का अंदेशा ही ना हो तब मैं मम्मी का हाथ पकड़ कर जंजोड़ कर बोली मैं बोल रही हूँ मम्मी, मुझे बहुत घबराहट हो रही है मम्मी फिर चोग गई और बोली तुम्हारी घबराहट मैं दूर करूँ और मम्मी मेरे साथ आ गई मेरा हाथ पकड़ कर मम्मी हमें दीदी के कमरे में ले गई और एक कमरे से दूसरे कमरे में और दूसरे कमरे से तीसरे कमरे में हम दीदी को ढूंडते रहे मगर वह नहीं मिली। मम्मी के चहरे का रंग उड़ गया। तब जेमाला का टाइम हुआ था और जेमाला के लिए शोर होने लगा था तो पापा कमरे में आये। उनकी आँखें भी लाल सुर्क हो रही थी। शायद उनके अपनी बेटी की विदाई का गम उन्हें साल रहा था। इतने में ही उनकी चहेती बेटी उनकी इज़त को तार-तार कर गई है। उन्हें तो ये भी पता नहीं था वो तो अपनी बेटी की विदाई का उन्हें गम हो रहा है। मम्मी रोते हुए पापा से बोली देखिये जी, प्रिया नहीं मिल रही है। मुझे इस रुस्वाई से कौन बचा सकता है? कोई नहीं बचा सकता. मेरी तो बहुत बेजजती हो जाएगी. चारों तरफ मेरी रुस्वाई होगी. तुम्हीं बताओ कमली, मैं क्या करूँ? लोगों का सामना कैसे करूँ? कैसे जाकर बरातियों से कहूं कि बारात वापस ले जाएगे. मैं कोई बहाना बनाती हूँ कि मेरे पती की तबियत खराब हो गई है. ऐसे में हम अपनी बेटी को विदा नहीं कर सकते हैं. बाबा बोले की कमली तुम्हें इतना. तुम्हारे अंदर होसला है. मम्मी ने अपने आसू पोंचे और कहने लगी आपकी इज़त कर फिर कह दिया था कि देखिये जी मेरे पती को दिल का दौरा पड़ गया है. ऐसे में हम अपनी बेटी को विदा नहीं कर सकते. आप लोगों की बड़ी महरबानी होगी. आज आप लोग बारात वापस ले जाएं और फिर किसी दिन अपनी अमानत को फेरे डलवा कर सादग इसे घर ले जाना. हर तरफ बातें बनने लगी थी कि मम्मी ने तो खुद को कमरे में बंद कर लिया था. लोग तरह तरह की बातें कर रहे थे और हमारे पास उनका जवाब नहीं था. इसलिए हम सब एक ही कमरे में दुपके हुए बैठे थे. हमने कभी सोचा भी नहीं था क प्रिया दीदी के हाथों ऐसी बुराई हमें सहनी पड़ेगी. मम्मी बोली थी देखिये जी, इस तरह आपकी तबियत खराब हो जाएगी. बच्चों तुम्हारी मदद करेंगे. पापा बोले तुम तो बात ही मत करो कमली. तुम्हें मेरी इतनी फिक्र होती तो अपनी बे दिया था और बोल दिया था कि कोई भी इधर नहीं जाएगा और अगर जाएगा तो मेरा मरा हुआ मुह देखेगा. उसके बाद हमारे घर में एक अजीब सी सूरते हाल थी. हर दफा हम एक दूसरे से नजरे चुराने पर मजबूर थे. पापा भी हम सबसे छुप छुप कर रोते थे. जब वो नीचे आते थे तो बहुत ठके ठके लगते थे. आखें सुर्ख लाल होती थी. मम्मी कहती थी तुम्हारे पापा हम सबसे छुप कर छट पर जाकर रोते हैं. हमें तो यही लगता है कि दीदी की शादी का किस्सा खतम हो गया. मगर एक महीने के बाद हमे लड़के वालों की तरफ से फिर फोन आ गया था. तो जो लड़का था उसका नाम अरजुन था. उसकी दादी मम्मी से कहने लगी थी. देखिए इतना महीने हमने आपसे कोई बात नहीं की क्यूंकि हम आपसे नाराज थे. बारात को आप लोगों ने वापस कर दिया था. के लिए मना कर दिया हो और आपने अपनी इज़त बचाने के लिए अपने पती की बीमारी का बहाना बना लिया होगा. अगर ऐसी कोई बात है तो हमें उस पर भी कोई इतराज नहीं है. अगर आप अच्छा समझो तो आप अपने पती से यह राय मश्वरा कर लो. हमें अप अगर आपका घराना हमें अच्छा लगा है. इसलिए हम चाहते हैं कि किसी ना किसी तरह हमारी रिष्टेदारी आपसे हो जाए. मेरी मम्मी कहने लगी ठीक है. मैं अपने पती से राय मश्वरा करके आपको बताऊंगी. मम्मी ने अपना फोन बंद कर दिया था और मुझ से बोली मानवी तुम कहो तो ये रिष्टा तुम्हें मनजूर है. मैंने अपने कंधे उचका दिये और कहा दीदी के जाने के बाद पापा ने जिस तरह से मेरा जीना हराम कर रखा है, मुझे तो नफरत की निगाह से देखते हैं. मैं चाहती हूँ कि दिन से रात ना हो और मै मैं यहां से चली जाओं और दोबारा यहां पर वापस लोटकर ना आऊन. मम्मी मेरे गले में अपना हाथ डाल कर रोने लगी और बोली बेटी हमारे नसीब है. ऐसे ही किसी कि सजा हमें मिलती है. तुम्हारी मा के साथ भी तो ऐसा ही हुआ था और तुम्हारे साथ भी ऐसा ही हो रहा है. मैं सोचती हूं गलती कोई करता है और सजा दूसरे को मिलती है। इसलिए चाहती हूं कि तुम्हारी तकदीर बदल जाए। मगर मैं क्या करूं बेटी? मैं तो खुद मजबूर हूँ. हमारे हाथ बंधे हुए है। मम्मी इसकदर टूटी हुई थी. मुझे भी उनकी हिम्मत बनना पड़ा मैं मम्मी से बोली मम्मी आप नाराज मत हो सब भगवान अच्छा करेगा और मैं उठकर अपने कमरे में चली गई क्योंकि पापा के घर वापस आने का समय हो गया था आज मेरा दिल अजीब सा धड़क रहा था क्योंकि आज मेरी किस्मत का फैसला हुआ था जैसे ही घर का दर्वाजा खुला मैं अपने कमरे की खिड़की में आकर बैठ गई पापा घर में आ गए थे पापा ने पहले इधर उधर देखा और आंगन को खाली पाकर वो दबे कदमों से किचन में चले गए थे उन्होंने फिर इधर उधर देखा जैसे वो काम बड़ी समझदारी और सावधानी से कर रहे थे वो किचन में गए और किचन में से एक गिलास दूद लिया और फिर धीरे धीरे सीडियां चड़ने लगे और फिर छट पर चले गए और मैं बिलकुल हका बका सी खुफिया अंदाज ने उसे खास बना दिया था मुझे फिर उस बात की फिक्र हुई की मम्मी पापा के आने के बाद कमरे से बाहर क्यों नहीं निकली क्योंकि अब वो जब काम से वापस आया करते थे तब मम्मी सब कुछ छोड़ छाड़ कर पापा के पास आ जाया करती थी और उनसे खाने का पूछती थी फिर ताजा रोटियां बना कर देती थी मैं दबे कदमों से मम्मी के कमरे में गई तो पता चला की मम्मी तो सो रही है खैर पापा आधा घंटे के बाद छट से उतर आये थे उनकी हालत अजीब सी हो रही थी मैं ये सब अपने कमरे की खिड़की से देख रही थी मम्मी ने पापा को बताया की आज उन्हें लड़के वालों का फोन आया था जिनकी बारात को हमने वापस कर दिया था वे अब हमारी छोटी बेटी का हाथ मांग रहे हैं वे कहने लगे अगर आप हमें अपनी बड़ी बेटी का रिष्टा नहीं दे सकते थे तो आप हमें अपनी छोटी बेटी का रिष्टा दे दे मेरे पापा खाना खाते हुए उसी वक्त उठ गए और खाने की थाली को फेक दिया और गुस्से में दहार मार कर बोले उनसे कहना की मेरी बेटी के नसीब में अभी इतने खराब दिन नहीं है जो तुम जैसे बेगेरत लोगों को रिष्टा दे दे जहां मैं ये सुनकर चौक गई वही मम्मी भी दंग रह गई थी मम्मी बोली जी आपकी इस बात के क्या मतलब है जो आप ऐसा बोल रहे हैं मेरे पापा बोले क्या क्या कुछ नहीं मम्मी बोली बताए न क्या वे लोग अच्छे नहीं हैं पापा ने नामे सिर हिला दिया और कहने लगे आज के बाद अगर उनका फोन भी आए तो मत उठाना तब मेरी मम्मी बड़े गुसे में बोली अजी आपको तो अपनी अकल पर बड़ा गुमान था आप तो बड़े समझदार थे आप तो कहते थे औरते कम अकल की होती हैं फिर आपसे इतनी बड़ी भूल कैसे हो गई आप कैसे मेरी प्रिया का रिष्टा ऐसे लोगों में दे रहे थे जो बुरे थे पापा ने इधर उधर दरवाजे को धक्का मारा और घर से बाहर निकल गए मम्मी फूट फूट कर रोने लगी और बोली अगर मेरी मानते तो ये दिन नहीं देखना पड़ता इन्होंने आज तक मेरी नहीं मानी और मेरी जिन्दगी खराब कर दी अब मैं तुम्हें क्या बोलू? जितनी देर घर में होते मैं अपने कमरे से नहीं निकलती थी जब मम्मी तो हर वक्त तुम प्रिया दीदी के गम में डूबी रहती थी भाई स्कूल से टूशन और टूशन से फिर क्रिकेट खेलने चला जाता था वो रात देर घर से लोटता था ऐसा लगता था जैसे वो भी घर के माहौल से भागना चाहता था अब अक्सर पापा को मैंने छट पर दूद ले जाते हुए देखा था मैं समझ नहीं पा रही थी कि वो दूद का गिलास छट पर क्यूं ले जाया करते थे मैं हर वक्त इसी बात से परेशान रहने लगी इस वजह से मुझे नींद भी नहीं आती थी मैं सारा दिन प्रिया दीदी को याद करके रोने लगी थी और क्योंकि प्रिया दीदी मेरी बहुत अच्छी दोस्त भी थी काश वो इतना गलत कदम नहीं उठाती रात बहुत गहरी हो चुकी थी आसपास के कुत्तों के भौंकने की आवाज आ रही थी मैं उठकर अपने कमरे की खिड़की में बैठ गई तब मुझे कोई अजीब सा महसूस हुआ जैसे कोई हमारे आंगन में घूम रहा हो मैंने गौर किया तो वो कोई और नहीं मेरा बाप था मैं चौंक गई पापा के अंदर से ऐसा लग रहा था जैसे आज वे बहुत मजबूर हो मुझे भी आज उन पर तरस आने लगा था लेकिन पापा फिर से छट पर जाने लगे थे और वो कमरा जो पापा ने दीदी के दहेज से भर रखा था वो भी खुला हुआ था और उसमें से भी रोशनी आ रही थी मैं भी पापा के पीछे पीछे चुपके चुपके उनके पीछे आ गई थी देखना चाहती थी आखर माजरा क्या है और दरवाजा खुला था तो इसलिए मैं ये देखकर अंदर का मंजर देखने लगी अंदर तो दीदी बैठी हुई थी मैं ये देखकर थर-thर कापने लगी थी पापा पापा दीदी को निवाला बना कर उसके मुह में डाल रहे थे क्योंकि वे उसे खाना खिलाना चाहते थे दोनों चुप थे मगर उनकी आँखों में आशू बह रहे थे और यह सब क्या हो रहा था मेरी समझ से बाहर था और मुझे बड़ी घबरहट हो रही थी फिर बड़ी देर के बाद पापा ने बोला देखो प्रिया तुम मेरी बड़ी बेटी नहीं हो और दीदी एकदम से पापा पर चिला पड़ी और कहने लगी इसलिए आप ऐसा मेरे साथ कर रहे हैं कि मैं आपकी उलाद नहीं हूँ क्या आप ये घिनोनी हरकत मानवी के साथ कर सकते थे पापा जल्दी से बोले प्रिया मैं तुम से बहुत प्यार करता हूँ मगर ये तुम ये जानती हो कि ये सब मैं कभी भी मानवी के साथ नहीं कर सकता था तो प्रिया दीदी रोने लगी थी वो बोले मुझे वजह जाननी है आपने मुझे इस कमरे में बंद क्यूं कर रखा है? तो पापा बोले, सुनो, आज मेरे पास बहुत वक्त है मैं तुम है वैसे भी तुम तो सारा दिन बेहोश हो जाती हो मगर यह जो यह मानवी है ना उसकी वजह से मैं कभी भी ज्यादा देर छट पर नहीं रह पाता क्योंकि मुझे डर है कि कहीं उसे मुझे पर शक ना हो जाए रात के इस पहर में सब सो रहे हैं इसलिए आज मैं तुम्हें सब कुछ बताता हूँ प्रिया दीदी से वो कहने लगे सुनो प्रिया हम दो भाई बहन थे एक मैं और एक मुझे से बड़ी बहन जो मुझे से पूरे साथ बरस बड़ी थी इसलिए उसकी शादी पहले हो गई थी दीदी की शादी के बाद हमारे घर में बहुत खामोशी च्छा गई थी इसलिए तै किया गया था कि मेरी शादी जल्दी करेंगे उन्होंने मेरे लिए परी कारवाल हो जो मेरे माता पिता थे उन्होंने मेरे लिए कमली को पसंद कर लिया और हमारा रिष्टा तै हो गया था उन्हीं दिनों में हम पर कयामत तूट पड़ी थी क्यूंकि जो मेरी दीदी थी, वो विध्वा होकर घर आ गई थी, और दीदी अकेली नहीं थी, बलकि उनकी गोद में 4-5 महिने की बच्ची थी. उन्हें ना अपनी फिकर थी, और ना ही अपनी बच्ची की. वो तो किस सोच में रहती थी? उन्हें बहुत गहरा सदमा लगा था मेरी मा भी बूरी हो चुकी थी, इसलिए वो भी उस बच्ची को संभाल नहीं सकती थी कमली ने तुम्हें हाथों हाथ लिया और तुम पर इतना प्यार निचावर किया कि वो भूल ही गई कि तुम उसकी बेटी नहीं भांजी हो तुम जब बोलने लगी तो तुम कमली को मम्मी ही कहती थी मामी नहीं कहती थी और अपनी सगी मम्मी को बुआ कहती थी हालात कुछ संभलें तो तुम्हारी मम्मी का रिष्टा हम धूंडने लगे थे दीदी ने एक लड़के का नाम खुद ही लिया था और मेरी शादी उस लड़के से करवा दो पापा ने मेरी ड्यूटी लगा दी थी कि तुम उस लड़के के बारे में खोजबीन करके मुझे बताओ कि वो लड़का कैसा है जब मैंने पता किया तो वो लड़का फ्रोड निकला था मगर जब मैंने यह बात घरवालों को बताई तो यह बात तुम्हारी मम्मी नहीं मानी और वो उस लड़के के साथ भाग गई थी मुझे इस बात का खयाल आता कि तुम कहीं अपनी मम्मी के नक्षे कदम पर तो नहीं निकलोगे नहीं तो मेरा जीना तो हराम हो जाएगा इसलिए मैंने जल्दी जल्दी तुम्हारा रिष्टा ढूंधा और तुम्हारी शादी तै कर डाली जब लड़के की माँ कोमा में थी, जब हमने रिष्टा तै किया था उसकी दादी और बहन तो मौजूद थी और मैंने सोचा था चलो कोई बात नहीं, ये शादी जल्दी हो जाएगी पता है फिर क्या हुआ? जिस दिन तुम्हारी बारात में लड़के की मम्मी ठीक होकर बारात में आ गई थी और तुम जानती हो वो औरत कौन थी? लड़के की मा मेरी दीदी और तुम्हारी असली मा थी, यानि वो लड़का असल में तुम्हारा भाई था मैं ये सब देखकर बहुत परेशान हो गया इसलिए तुमसे कहा कि तुम छट पर आकर मेरी बात सुनो और फिर मैंने तुम्हें छट वाले कमरे में बंद कर दिया मैंने सुचा था सुभा तक कमली को सारी सच्चाई बता दूँगा फिर खयाल आया कि मैंने तुम्हारी मा की शादी नहीं होने दी थी और वो घर छोड़ कर भाग गई थी अब तुम्हारी शादी भी नहीं हो सकती थी मुझे डर था कि कहीं तुम भी अपनी मा की तरह घर से भाग गई तो इसलिए मैंने तुम्हें यहां पर बंद करके रखा और अपनी बहन की बेटी को कैद करके मैंने इसलिए रखा कि मैंने तुम्हें अपनी आउलाद की तरह प्यार करता हूँ जिस दिन से मैंने तुम्हें कैद कर रखा है, मैंने जो मानवी को भी मैंने इस बात के लिए नहीं छोड़ा, उस पर भी मैंने बहुत सक्ती दिखाई है प्रिया दीदी जैसे एकदम से होश में आई वो बोली, अगर मैं घर से भाग जाती भी तो आपकी इज़त तो खाक में मिल जाती मगर आपने तो मुझे यहां बंद करके अपनी इज़त को खाक में खुद ही मिला लिया वे लोग तो बातें बनाते ही होंगे प्रिया दीदी घर से भाग गई है तभी तो बारात वापस लौट गई अभी वे दोनों बाते कर ही रहे थे कि मंदिर में आर्ती की घंटी बजने लगी थी और पापा बोले थे प्रिया बेटी मुझे माफ कर देना अब मैं जा रहा हूँ हो सकता है किसी की आँख खुल जाए मैं जल्दी से आगे बढ़ी और बोली अब मैं और जुल्म पापा अपनी दीदी पर नहीं होने दूँगी उनकी मम्मी ने जो गलती की है उसकी सजा अपनी दीदी को मिलने नहीं दूँगी भगवान सब को उसकी गलती की सजा देते हैं आप उसको सजा खुद से सजा क्यूं दे रहे हैं? कौन होते हैं आप उसे सजा देने वाले? आपने ये सब क्यूं किया दीदी के साथ? पापा ने मेरी बात सुनकर एकदम बौकला गए थे, इसलिए जल्दी से नीचे चले गए। पापा ने में सबसे पहले पहल की थी. फिर हम सबने जोर दिया दीदी ने की चलो पापा को माफ कर दें. सब कुछ ठीक हो गया. सबने पापा को माफ कर दिया था. पापा ने दीदी को इजाजक दे दी थी की वो अपनी मा से मिलने लगी थी और वो बहुत जल्दी ही उनकी ए आगे खुशियां ही खुशियां होंगी यह एक ऐसी motivational कहानी है लेकिन आप लोग ऐसा बिलकुल न करें घर छोड़ कर बिलकुल न भागें आप अपने दिल की बात अपने माँ बाप अपने से जरूर बताएं क्योंकि भागना किसी भी समस्या का हल नहीं है आपके माँ बाप भी आपकी बात को समझेंगे और सहमत होंगे तो माँ बाप उलाद का हमेशा भला चाहते हैं वे कभी भी आपका बुरा नहीं चाहते हैं दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और शेयर करें वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद